Hello everyone, welcome to my channel shreehandcraft. आज मैं इस वीडियो में बचे हुए ऊन का इस्तेमाल करना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने बचे हुए ऊन से ये सुंदर सा मोरपंख तैयार किया है। ये देखिए, इस तरीके की मैंने इसी तरीके से ये बहुत सारे मोरपंख बनाए हैं। आप इस तरीके से मोरपंख बना के बुकमार्क वगैरह में या ऐसे डेकोरेट कर सकते हैं, इसका यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये बनाना बहुत ही इजी है और आप बहुत ही आसानी से बना पाएंगे। मैं बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी आपको इसे बनाने का। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अगली वीडियो में हम इसी मोरपंख के साथ तोरण बनाना बताएंगे, तो आप प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। मैं आप लोगों के साथ ऐसे ही प्यारी प्यारी सी डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स मोरपंख बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से जो हमारे पास ऊन बचा है इसी से मैंने ये मोरपंख तैयार किया है। सिर्फ मैंने ग्रीन कलर एक्स्ट्रा लिया है, बाकी मैंने इसी से बनाया है। तो आपके पास भी अगर ऐसी ऊन पड़ी है बेकार सी, तो आप इससे ये मोरपंख बना सकती हैं। तो चलिए मैं बनाना बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये ब्लू कलर का ऊन लिया है। इसमें हमें इस तरीके से एक मैजिक नॉट तैयार कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से उंगलियों में लपेटेंगे ऐसे, और यहाँ से पास करके क्रोशिया को एक बार इस तरीके से, ये देखिए एक छोटी सी रिंग बन जाएगी यहाँ पे। और यहाँ पे एक चैन बना लेना है हमें। ये देखिए एक चैन बना लिया हमने। और ये जो धागा है इसको ऐसे ही पकड़ के यहाँ पे हम रखेंगे और इसी रिंग में हमें बुनते जाना है। तो यहाँ पे हम तीन चैन बुनेंगे। एक हमने ये बनाया, फिर ये दूसरा और ये तीसरा, तीन चैन हो गया। तीन चैन बनाने के बाद इसमें हमें टोटल बारह डबल क्रोशिया बना लेना है इस तरीके से। ये देखिए पहला डबल क्रोशिया, ये दूसरा, फिर तीसरा, इसी तरीके से हमें टोटल बारह डबल क्रोशिया बना लेना है। और ये चैन जो हमने साइड में बनाया है इसे काउंट करेंगे तो टोटल तेरह डबल क्रोशिया हो जाएगा। तो देखिए ये हमने बारह डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लिया है इसमें। और ये जो हमने स्टार्टिंग में चैन बनाया था ये वाला, ये चैन लेके टोटल तेरह डबल क्रोशिया हो गया है इसमें। देखिए एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो टोटल तेरह डबल क्रोशिया हम फर्स्ट राउंड में बनाएंगे। और उसके बाद ये जो धागा दिख रहा है ये वाला, ये छोटा वाला, इसे हम ऐसे खींच लेंगे।
ऐसे पकड़ के खींचेंगे तो ये हमारा एक छोटा सा सर्कल बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो हमने तीन चैन लिया है, तीसरे चैन के ऊपर हम स्लिप स्टिच लगा लेंगे। अब यहाँ पे हम धागे को कट कर लेंगे। अब यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं स्काई कलर का ऊन ले रही हूँ। आपके पास जो भी ऊन बचा है आप उसका इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जहाँ ये हमने ज्वाइंट किया है यहाँ पे, यहाँ से हम दो चैन स्किप करेंगे। ये देखिए पहला और ये दूसरा, और तीसरे वाले में हम इस धागे को ज्वाइंट करेंगे यहाँ पे। तो इसे हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे, लेना है। तीसरे वाले चैन के ऊपर हमें ज्वाइंट करना है इसे। देखिए इस तरीके से हम ज्वाइंट करेंगे और इन धागों को हम इसी में बुन लेंगे, जिससे फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आए। ये देखिए ये हमारा फ्रंट का साइड है और ये हमारा बैक का साइड है। हमें इसी में इन धागों को अच्छे तरीके से बुन लेना है। तो देखिए ये हमने यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया धागे को। धागे को ज्वाइंट करने के बाद एक चैन बनाना है। एक चैन बनाने के बाद क्या करना है हमें, यहीं पे इसी फंदे के अंदर एक सिंगल क्रोशिया बना लेना है। तो ये हमारा इसमें दो सिंगल क्रोशिया हो जाएगा। फिर अगले वाले चैन में दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए पहला सिंगल क्रोशिया और इसी फंदे में एक और सिंगल क्रोशिया बना लेना है हमें। ये दूसरा सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर अगले वाले चैन में भी इसी तरीके से दो सिंगल क्रोशिया बनानी है। इसी तरीके से टोटल आठ चैन में हमें दो दो सिंगल क्रोशिया बना लेनी है। तो ये हमारा पहला, दूसरा, तीसरा और इसी तरीके से टोटल आठ चैन में हम दो दो सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए ये हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया, आठ चैन के ऊपर हमने बनाया है। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन के ऊपर हमने दो दो सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हम धागे को, ये जो सर्कल है हमारा बीच का, ये जो बीच का फंदा दिख रहा है ये वाला, जहाँ पे ये धागे को हमने इस तरीके से खींच के गांठ लगाई थी, इसी के अंदर ऐसे क्रोशिया पास करके हमें क्रोशिया पास करा हमने और यहाँ पे इस तरीके से धागे को खींचा ऐसे। और यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से ये तीनों फंदों को एक साथ बंद कर लेना है। तो एक बार बनाया हमने, फिर अब दूसरी बार बनाएंगे इसी फंदे में, फिर ये तीसरी बार। जैसे हम हाफ डबल क्रोशिया बनाते हैं उसी तरीके से हमें बनाना है। ये धागे को इतना ही बड़ा कर लेना है जितना बड़ा हमारा ये सर्कल है।
देखिए तीसरी बार हो गया और ये हो गया चौथी बार। तो टोटल चार बार हम बनाएंगे धागे को। इसमें से तीनों फंदों को एक साथ बंद करते जाना है हमें। तो ये बंद कर लिया हमने, देखिए इस तरीके से। अब क्या करना है हमें, ये जो दो चैन दिख रहा है इस दो चैन के ऊपर भी हम दो दो सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए एक, फिर इसी फंदे में एक बार और बनाया, दो बार हो गया, फिर अगले वाले फंदे में दो बार बना लेंगे। ये हो गया। तो टोटल ये दस फंदों में हमने टोटल दस फंदों में दो दो सिंगल क्रोशिया बनाया है और यहाँ पे ये हमने चार हाफ डबल क्रोशिया बनाया है इस तरीके से। अब क्या करना है, ये जो चैन लिया था हमने इसी चैन के ऊपर स्लिप स्टिच लगा लेना है। तो ये राउंड हमारा कंप्लीट हो जाएगा सेकेंड राउंड, और इस धागे को हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हमें तीसरा राउंड बनाना है। ये हमने दो राउंड बना लिया, अब हम तीसरा राउंड बनाएंगे। तो तीसरे राउंड के लिए ये हम मैंने येलो कलर का ऊन लिया है। हमें क्या करना है, ये जो फंदा है बीच वाला, इसी के सेंटर से ये फंदा उठाना है हमें। ये जो हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया है इसी का एक फंदा उठाना है बिल्कुल सेंटर का, और यहाँ पे हम येलो कलर का धागा जोड़ लेंगे। अब यहाँ पे ये धागा जोड़ने के बाद यहाँ पे एक चैन बना लेंगे हम। ये एक चैन बना लिया हमने। अब यहीं इसी फंदे में एक और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। इसी फंदे के अंदर एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर दूसरे फंदे में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीसरे फंदे में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फर्स्ट वाले में दो सिंगल क्रोशिया और बाकी में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है हमें। यहाँ पे ये देखिए तीन सिंगल क्रोशिया हो गया, ये चौथा, चार सिंगल क्रोशिया बना लिया हमने। तो देखिए यहाँ से काउंट करेंगे, यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, तो टोटल पाँच सिंगल क्रोशिया हो गया। अब ये छठा, तो टोटल छः फंदों में हमें इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना लेना है। और सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद अब क्या करना है, अगले वाले फंदे में इस तरीके से हाफ डबल क्रोशिया एक बनाएंगे। अगले वाले फंदे में हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। छः सिंगल क्रोशिया बनाया हमने और अगले वाले फंदे में हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो फर्स्ट वाले में हाफ डबल क्रोशिया बनाया हमने, सेकेंड वाले में यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से, फिर उसके अगले वाले में भी एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर उसके अगले वाले में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे एक हाफ डबल क्रोशिया और तीन डबल क्रोशिया बनाया हमने। उसके अगले वाले में भी हमें डबल क्रोशिया बनाना है इस तरीके से। ये देखिए एक फंदा उतारना है हमें, फिर दूसरा फंदा उतारना है हमें और फिर बंद कर लेना है। एक बार बनाया, फिर दूसरे फंदे में वैसे ही बनाना है हमें, एक फंदा उतारा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर तीसरे फंदे में भी हम उसी तरीके से बनाएंगे। देखिए एक फंदा उतारा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। अब अगला वाला जो यहाँ का है, ये जो सेंटर दिख रहा है, ये सेंटर वाला, इसके सामने वाला लूप उठाएंगे। ये देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे टोटल हमने ये तीन, एक हाफ डबल क्रोशिया बनाया, तीन डबल क्रोशिया और तीन इस तरीके से हमने डबल क्रोशिया बनाया। अब यहाँ हमें इस फंदे के अंदर टोटल तीन बार इस तरीके से डबल क्रोशिया बनाना है। एक एक फंदा उतारना है हमें, एक फंदा उतारा, फिर दूसरा और फिर बंद कर लिया। इसी फंदे में एक और बार बनाएंगे। ये सेंटर वाला फंदा है हमारा। तो देखिए तीन बार बनाया हमने इसमें। ये देखिए बिल्कुल ये जो यहाँ से हमने धागा उठाया है, ये देखिए बिल्कुल सेंटर का धागा हमारा आ रहा है। ये सेंटर वाला फंदा इसी में हमने इस तरीके से बना लेना है। अब फिर इसी पैटर्न को हमें इधर रिपीट करना है। इस साइड एक डबल क्रोशिया बनाना है, फिर दूसरा, फिर ये तीसरा, इस तरीके से एक एक फंदे वाला ऐसे बनाएंगे तीन, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए यही वाला पैटर्न हमें इस तरफ अप्लाई कर लेना है। तो देखिए ये हमने इधर भी बना लिया इस तरीके से। तो इधर हमने ये छः सिंगल क्रोशिया बनाया था, यहाँ से काउंट करा था हमने सेंटर से। तो यहाँ ये हमारा, ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया हो गया और एक इस फंदे में बना लेंगे इसी फंदे में, तो टोटल छः सिंगल क्रोशिया हो जाएगा। जो हमने चैन लिया था उसके ऊपर इस तरीके से स्लिप स्टिच लगा लेंगे और धागे को कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये हमने यहाँ पे बना लिया। देखिए यहाँ से हम इधर भी काउंट करेंगे इसी वाले सेंटर से, तो यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः, छः बनाया हमने सिंगल क्रोशिया। इधर भी एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ से एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर तीन डबल क्रोशिया और फिर तीन ये हम एक एक फंदा उतारते हुए डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर ये सेंटर वाला जो चैन दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ से ऐसे सेंटर वाला, इस फंदे में हम तीन डबल क्रोशिया एक साथ बनाएंगे। फिर इधर यही सेम पैटर्न हम इधर अप्लाई कर लेंगे। अब हम चौथी राउंड बनाएंगे। चौथी राउंड के लिए मैं वाइट कलर लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से बचे हुए ऊन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, ये बचे हुए ऊन से कितना सुंदर पैटर्न तैयार हो रहा है। आप इस तरीके से, इस तरीके से आप मोर पंख बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। कई तरह से आप जिस तरह से थालपोस वगैरह में कहीं भी डेकोरेट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को हमारी डिज़ाइन कैसी लगती है आप ज़रूर कमेंट किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। और आपको हमारी डिज़ाइन पसंद आती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर किया कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। और फ्रेंड्स, आपको कहीं भी कोई भी कमी नज़र आए तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताया कीजिए, मैं वो सुधारने की कोशिश करूँगी। तो फ्रेंड्स, अब हम चौथे राउंड के लिए ये वाइट कलर का ऊन ले रहे हैं। अब ये जो सेंटर का है जहाँ पे हमने धागे को कट करा था, यहाँ पे हम इसे जोड़ लेंगे, एक चैन बनाएंगे। एक चैन बनाने के बाद इसी फंदे में एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये सिंगल क्रोशिया बनाया हमने, तो यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर अगले वाले फंदे में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। धागे को इसी में बुनते जाएंगे जिससे फिनिशिंग अच्छी आए। फिर इसके अगले वाले में दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार हमें एक सिंगल क्रोशिया बनाना है, एक बार दो सिंगल क्रोशिया बनाना है। इसी तरीके से ये चौथा राउंड हमें कंप्लीट करना है। ये देखिए, एक बार एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे एक चैन के अंदर, फिर दूसरे चैन के अंदर दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए, एक बार दो बनाया, फिर एक, फिर दो, फिर एक, फिर दो। तो ऐसे ही एक दो एक दो एक करते हुए ये पूरी राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। तो हमारी चौथी राउंड कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने चौथी राउंड कंप्लीट कर ली। अब हमें क्या करना है, यहाँ जो हमने ये चैन लिया था, इसी चैन के ऊपर स्लिप स्टिच लगा के इसे जोड़ लेना है और धागे को कट कर लेंगे। देखिए, अब यहाँ से हम अब ये ग्रीन कलर लगाना है हमें। इसमें टोटल हमने ये देखिए, ये फर्स्ट राउंड ब्लू से बनाया, फिर second round, third round, fourth round और फिफ्थ राउंड में हम ये ग्रीन कलर लगाएंगे। तो देखिए, अंदर हमने ये बचे हुए ऊन का इस्तेमाल किया है। ये थोड़ा-थोड़ा जो हमारे पास ऊन बच जाता है, तो चार राउंड हम इस तरीके से बनाएंगे और आखिरी राउंड हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। तो चलिए आखिरी राउंड बना लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, ग्रीन कलर वाला ऊन लेंगे हम और यहाँ पे जहाँ हमने ये धागा ज्वाइंट किया था, जहाँ पे हमने धागे को कट किया था, वहीं पे धागे को जोड़ लेंगे हम उसी फंदे में, बिल्कुल सेंटर वाले में। ये धागे को इस तरीके से जोड़ लिया हमने और यहाँ बना लेंगे एक चैन। ये एक चैन बना लिया। एक चैन बनाने के बाद हमें क्या करना है, इसी फंदे में एक और सिंगल क्रोशिया बना लेना है। देखिए, एक सिंगल क्रोशिया बना लिया और फिर अगले वाले फंदे में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये, ये पहला, दूसरा, फिर अगले वाले फंदे में तीसरा, फिर उसके अगले वाले फंदे में ये बनाएंगे चौथा, फिर पांचवा और ये छठा। तो छः सिंगल क्रोशिया हमें इस तरीके से बनानी है। तो देखिए, ये हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बना लिए और ये छः, तो टोटल छः सिंगल क्रोशिया बनाएंगे हम। ये जहाँ पे हमने ये जोड़ा, ये हम छोड़ेंगे और उसके बगल वाले फंदे से हम काउंट करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद क्या करना है हमें, यहाँ पे यहाँ पे हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है अगले वाले फंदे में। तो एक हाफ डबल क्रोशिया बनाया, उसके अगले वाले फंदे में एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ दो डबल क्रोशिया होने के बाद क्या करना है हमें, तीन चैन लेना है, एक, दो, तीन। तीन चैन लेने के बाद ये जो नॉट दिख रहा है, ये वाला जो धागा दिख रहा है, इसके ऊपर हम इस तरीके से ऐसे बना लेंगे। तो यहाँ ये हमारा पीको स्टिच बन जाएगा। फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे अगले वाले फंदे में, फिर उसके अगले वाले फंदे में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो डबल क्रोशिया हो गया। दो डबल क्रोशिया होने के बाद तीन चैन लेना है हमें। तीन चैन लेने के बाद यहाँ पे हमें एक इस तरीके से पीको स्टिच बना लेना है। फिर बाकी बचे फंदे के ऊपर भी हमें यही पैटर्न रिपीट करना है, दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए और इस तरीके से ये पीको स्टिच करते हुए यहाँ पे आ जाएंगे। ये जो सेंटर वाला है यहाँ तक हम बुन लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें यहाँ तक बुन लेना है सेंटर तक। तो ये वाला टोटल हमें सात बनाना है। ये जो हम पीको स्टिच कर रहे हैं ये वाला काउंट करेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात बनने के बाद क्या करना है हमें, अगले वाला जो फंदा है हमारा यहाँ पे, तो यहाँ पे हम इस तरीके से ऐसे बनाएंगे हम डबल क्रोशिया। ऐसे एक फंदा उतारा, फिर दूसरा फंदा, फिर तीसरा फंदा, फिर इसी फंदे के अंदर हम एक बार और बना लेंगे। एक फंदा उतारा, फिर दूसरा और ये फिर तीसरा। ये हम सेंटर का बना रहे हैं तो ये थोड़ा लंबा बनाएंगे। ये देखिए तीन चैन लिया हमने और यहाँ पे यहाँ जो ये फर्स्ट वाला लूप दिख रहा है, फर्स्ट वाला चैन, ये धागे को उठा के इस तरीके से हम पिको स्टिच कर लेंगे। और फिर यहाँ पे नेक्स्ट वाले से बनाना शुरू करेंगे। सेम यही पैटर्न हम फिर इधर अप्लाई कर लेंगे। एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर दूसरा डबल क्रोशिया बनाया और फिर ऐसे बना लिया ये वाला पैटर्न। ये पिको स्टिच कर लिया हमने। ये हमारा सेंटर का हो जाएगा, ये बीच का, ये देखिए ये बीच का हो जाएगा हमारा इसके सामने। अब इधर भी हमारा ये टोटल इस तरीके से यहाँ से का इसको हम छोड़ेंगे, ये वाला को, इसको छोड़ना है हमें। और ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात, सात पिको स्टिच किया है हमने। और इसे हम छोड़ेंगे बीच वाले को, फिर इधर भी हम सात पिको स्टिच कर लेंगे और बाकी बचे बाकी बचे चैन के ऊपर हम इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने बना के कंप्लीट कर लिया और यहाँ इधर भी हमने ये सात पिको स्टिच किया था और इधर भी हमने ये सात पिको स्टिच कर लिया। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और बाकी बचे हुए चैन के ऊपर हमने सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एक स्लिप स्टिच लगा लेनी है और धागे को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, हम अगली वीडियो में इसी मोर पंख से तोरण बनाना बताएंगे, तो आप देखना मत भूलिएगा, प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। बहुत ही प्यारा सा तोरण बनाएंगे हम। देखिए ये हमारा मोर पंख कंप्लीट हो गया। आप इसी तरीके से मोर पंख बना के इस्तेमाल कर सकते हैं, आप डेकोरेट भी कर सकते हैं और कहीं लगा भी सकते हैं। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा मोरपंख ये हमारा बन के रेडी हुआ है। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, आपको ये मोरपंख की डिज़ाइन कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।